आज मैं आपको लिये चलता हूँ जारकंड राजी के देवगर जिलांतरकत मदूपर परकंड की और एक छोटा सा गाउं बवंडिया जहाँ पानी के अभाव में वर्चा धारित धान की खेती को सोड़कर बाकी समय पड़े खेत किसानों को किस्मत को अंगोठा दिखाते रहत इस छेत्र में पानी की कमी और पानी की कमी शे ग्रामिनों को होने वाली परिसानियों के बारे में जानने के लिए आपको मिलाते हैं क्यांके प्रबूत किसानों है तो और नाम की लागो तो कते दिन आस खेती करें करें तीस साल सा खेती कर रहा लिए हुगर अलावे हमने के रहने कोई पानीके बैवस्तिा नाहे हूं लिए रहन नाम कीमेशन किसान विए आ. किल मीर्क पानीक डोसब्हुन कारण अ मेंहीन कुछा सब करको लिए को रहन पानीक काराती हैं को सब्रम प सोब्हारे नाहे हूं औरफकर है। इस नस के और किया। आपके पाश क्या समस्या है? हमारी यह समस्या है कि हम लोग एक गरीब किसान है और पानी के अभाव में साल भर में सिर्फ एकी बार धान की खेती कर पाते हैं उभी वर्सा होने पर यदि वर्सा नहीं होती तो सायद ये भी खेती हम लोग नहीं कर पाते हैं जिसके कारान से हम लोगों का विकास अच्छी ढंग से हो नहीं पाता है. और एक जगा से दुसरी जगा काम की तलास में भटकना पड़ता है. यदि हमारी इलाके में पानी की समुचीत वाई वस्था होती, तो सायद हम लोगों का जीवन सही धंग से चलता हम लोग सही धंग से खेती कर पाते हैं तो आप लोग को ये समस्या कितनों दिनों से हैं? जी हम लोगों की ये समस्या लगवद पिछले कई सालों से हैं तो जब ये कईड शालों से ये समस्या है तो आपने इस समस्या को सरकार के पास रखा? जी सरकार के पास बहुत बार दर्खाज भी दियें लेकिन हम गरीब किसानों की आवाज सरकार जल्दी सुनी नहीं पाते हैं आपने देखा की इस स्चेत के किसान सिर्फ वर्चा रितू में ही केवल दान की खेती कर पाते हैं और बाकि समय इस स्चेत का खेत पाणी के अभाव में सुखा गरस देखने के मिलता है जिसके वज़े से यहां के किसानों का जीविका सेश्य उपार्जन नहीं हो पाता और ये पलायन पर मजबूर है अगर इस छेत्र में पानी का समुचित वास्ता की जाए तो यहां के किसान चालो बर खेती कर पाएंगे और अपना जीवी का से से उपार्जन कर पाएंगे मैं मुगे सरजक जारकन के देवगर जिले का इंडियान हड़ से